नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज 7.3 का। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। इसमें हमें क्या दिया गया है, एक ट्रायंगल ए बी सी है। अब यहाँ पर देखिए ए बी सी ये ट्रायंगल है, बड़ी जो ट्रायंगल है, और जो दूसरी ट्रायंगल है D B C, D B C ये छोटी ट्रायंगल है, और ये दोनों जो है आइसोसेल ट्रायंगल हैं। आइसोसेल यानी कि इसकी दो साइड बराबर हैं। तो ये बेस जो है सेम बेस है बी सी, और जो वर्टिसेस है ए और जो डी है वो सेम साइड पर है, यानी कि ए और जो डी है यहाँ पर ए जो वर्टिसेस है यानी कि ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है ये सेम साइड बी सी के ऊपर है, यानी कि जैसे डी और ए है सेम साइड के ऊपर है। If A D is extended to intersect B C, A D को अगर एक्सटेंड किया जाए और ये बी सी को इस पी पॉइंट पर कट करे तो हमें बताना है, ये चीज़ें हमें प्रूव करनी है। तो सबसे पहले ले लेते हैं ट्रायंगल ए बी डी जो है कनगुरेंट है ट्रायंगल ए सी डी के, A B D A C D ये वाली जो साइड वाली ट्रायंगल है। तो यहाँ पर ले लेते हैं जो फर्स्ट पार्ट है, तो यहाँ पर ले लेते हैं ट्रायंगल ए बी डी और जो ट्रायंगल है ए सी डी, ये दोनों ट्रायंगल ले लेते हैं। अब ये हमें पता है कि आइसोसेल ट्रायंगल हैं दोनों। आइसोसेल ट्रायंगल यानी कि जैसे ए बी जो है ए सी के बराबर है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं जो ए बी है वो ए सी के बराबर है, क्योंकि दोनों आइसोसेल ट्रायंगल हैं। आइसोसेल ट्रायंगल यानी कि एक जो है दो साइड इसकी बराबर होंगी एक ट्रायंगल की। इसी तरह से जो बी डी है वो डी सी के बराबर होगी दूसरी के अंदर, तो यहाँ पर बी डी जो है वो हम ले लेते हैं डी सी के बराबर है। और इनमें देखिए जो ए डी साइड है ये कॉमन है, तो ए डी जो है वो कॉमन है, तो ये हो गया कॉमन। अब यहाँ पर देखें ये भी साइड, ये भी साइड और ये भी साइड, ट्रिपल एस जो है क्राइटेरिया एस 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 यानी कि साइड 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 क्राइटेरिया, तो उसके थ्रू क्या हो जाएंगी, ये दोनों ट्रायंगल जो हैं हमारे यहाँ पर कनगुरेंट हो जाएंगी, यानी कि जो ट्रायंगल ए बी डी है वो कनगुरेंट हो जाएगी ए सी डी के। ये क्लियर है पहला पार्ट। सेकंड पार्ट ले लेते हैं, जो ट्रायंगल ए बी पी है ए सी पी के बराबर है, तो यहाँ पर हम जो है सेकंड पार्ट ले लेते हैं। ट्रायंगल हमने ले ली ए बी पी और जो ट्रायंगल ले ली ए सी पी, यही हमें प्रूव करना है। ए बी पी ये वाली बड़ी यानी कि जो राइट एंगल ट्रायंगल है ये 90 डिग्री का है, और इसी तरह से ए सी पी यानी कि ये जो 90 डिग्री का एंगल है ये चीज़। अब यहाँ पर देखिए जो ए बी है ए सी के बराबर है क्योंकि आइसोसेल्स ट्रायंगल है, ये हमें पता है। यहाँ पर जो एंगल ये है, ये वाला बी ए पी, ये वाला जो एंगल है वो पी ए सी के बराबर है। अब यहाँ पर देखिए एंगल बी ए पी जो है एंगल पी ए सी के बराबर है, यानी कि ये वाला जो एंगल है इसके बराबर है। ये क्यों है, ये हमने क्यों लिखा? अब देखिए हमने ये ट्रायंगल प्रूव की थी A B D A C D के बराबर, यानी कि ये वाली ट्रायंगल जो है इसके बराबर जो है प्रूव की थी। अब इसके प्रूव करने से क्या था, यानी कि ये जो एंगल होगा ये इस एंगल के बराबर होगा, यानी कि बी ए डी ये वाला एंगल यहाँ पर अगर हम देखें तो वो डी ए सी इसके बराबर होगा।
और इसके बराबर होने से क्या होगा कि जो ये पूरा एंगल है, यानी कि ये पूरा B A P angle P A C के बराबर हो जाएगा। वही हमने यहाँ पर लिखा है, क्योंकि हमने इन दोनों ट्रायंगल को कनग्रुएंट प्रूव किया था तो ये एंगल भी तो बराबर होंगे। और इस बड़ी ट्रायंगल के लिए जो राइट एंगल लेफ्ट वाली है और राइट वाली है तो ये एंगल बराबर होंगे। तो ये हमने यहाँ पर इसलिए लिखा। अब जो ए डी है, ये जो ए डी है, ये जो है नीचे इसको बाइसेक्ट करती जा रही है, यानी कि ए डी जो है आगे इस बी सी पर मिल रही है, ये भी हमें पता है। और ये जो ए पी है, यानी कि ये ए से पी, ये सीधी जो लाइन है इन दोनों के अंदर कॉमन है ये साइड जो है, क्योंकि हमने कौन सी ट्रायंगल ली, ए बी पी और ए सी पी। ए पी जो साइड है ये कॉमन है, तो जो ए पी साइड कॉमन है, अब यहाँ पर देखिए ये साइड हो गई, ये एंगल हो गई और ये साइड हो गई। साइड एंगल साइड क्राइटेरिया से ये दोनों ट्रायंगल कनग्रुएंट हो जाती हैं। तो ये सेकंड पार्ट भी यहाँ पर हम सॉल्व कर सकते हैं। चलिए थर्ड पार्ट की बात कर लेते हैं। A P bisect angle A, ये कहता है कि ये जो ए पी लाइन है ये एंगल ए को बाइसेक्ट करती है, यानी कि ये जो पूरा एंगल है इसको आधो आध में बांटती है और डी एंगल को भी करती है। कहता है तो फिर ये इस डी एंगल को भी बांटेगी, तो ये हमें बताना है। अब यहाँ पर देखिए जो ये ट्रायंगल हमने ले ली थी ए बी डी और ए सी डी, स्टार्टिंग में ली थी ये वाली ट्रायंगल, दोनों को हमने कनग्रुएंट प्रूव किया था। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, जो एंगल बी ए डी है वो एंगल डी ए सी के बराबर होगा। यहाँ पे देखिए B A D D A C, इसी इसी कनग्रुएंस से हम देख रहे हैं कि ये एंगल इसके बराबर होगा। इतना क्लियर है। अब इसका मतलब क्या है कि जो ए डी है, अब ये दोनों बराबर हैं, यानी कि मान लीजिए एंगल वन है एंगल टू है, अगर एंगल वन एंगल टू के बराबर है, यानी कि ये जो लाइन है बिल्कुल इसके बीचों बीच होगी, ये जो ए डी है, तो इसका मतलब ये ए डी जो एंगल है, ए डी जो लाइन है वो एंगल ए को ये जो है बाइसेक्ट कर रही है, ये बाइसेक्ट कर रही है एंगल ए को। अब इसको आगे बढ़ाएंगे तो ए पी बनती है, यानी कि जो ए पी है वो भी बाइसेक्ट कर रही है किसको, एंगल डी को, क्योंकि इससे आगे इसको बढ़ाएंगे तो ये जो है एंगल डी को बाइसेक्ट कर रही है, एंगल डी को। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं। अब इसी तरह से इसको हम और ज़्यादा अगर डीप में देखें, जो ट्रायंगल बी डी पी है, यहाँ पर देखिए बी डी पी, ये वाली छोटी ट्रायंगल, ये वाली बी डी पी ट्रायंगल है, और जो ये सी डी पी, ये राइट वाली राइट एंगल ट्रायंगल है जो छोटी, यहाँ पर अगर हम देखें जो बी डी है सी डी के बराबर है, क्योंकि आइसोसेल्स ट्रायंगल है, यहीं पर ले लेते हैं, जो बी डी है वो सी डी के बराबर है और जो बी पी है वो पी सी के बराबर है। क्यों? क्योंकि ये जो एंगल ए को बाइसेक्ट कर रही है ये लाइन, तो बी पी जो है पी सी के बराबर होगी। इतना क्लियर है। और यहाँ पर जो ये साइड है डी पी, ये डी पी ये कॉमन है, D P equal to D P ये दोनों में कॉमन है। तो यहाँ पर जो ट्रायंगल है हमारे पास, अगर हम देखें जो ट्रायंगल है बी डी पी वो कनग्रुएंट है ट्रायंगल जो डी पी सी के, डी पी सी के, ये कनगुरेंट है जैसे हमने यहाँ पर देखा। तो ये हमने कनगुरेंस प्रूव किया। ये कनगुरेंस क्यों प्रूव किया है इन दोनों के बीच में, ताकि हम देख सकें जो ये एंगल है बी डी पी, ये जो है ये इसके बराबर है, यानी कि ये जो एंगल है दोनों बराबर हैं। अगर ये दोनों बराबर हैं तो ये ए पी जो है वो इस एंगल डी को भी बाइसेक्ट करेगी। तो इस तरह से हम इसको समझ सकते हैं कि जो ए पी है वो एंगल डी को बाइसेक्ट करेंगे, थोड़ा सा डीप में भी जाकर इसको समझ सकते हैं। तो ये हो गया। नेक्स्ट ले लेते हैं, जो ए पी है वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है बी सी का। बी सी को ये जो ए पी है वो बाइसेक्ट करती है, यानी कि आधे हिस्सा इस तरफ है, आधा हिस्सा लेफ्ट में और आधा हिस्सा राइट में ये बांटती है। तो ये हमें बताना है। अब देखिए यहाँ पर ये 90 डिग्री का एंगल है, अगर हम ये देखें, और इस तरफ भी ये 90 डिग्री का एंगल है, यानी कि अगर हम यहाँ पर देखें जो एंगल ए पी बी है प्लस एंगल जो ए पी सी है वो 180 डिग्री के बराबर है। देखिए ए पी, ए पी बी ये बड़ी ट्रायंगल में देखें 90 डिग्री है, प्लस ए पी सी ये भी 90 है, दोनों 180 के बराबर हैं। यानी कि जो ये भी 90 का होगा ये भी 90 का होगा तभी 180 बनेगा, दोनों बराबर होने चाहिए। तो ए पी बी जो है ये ए पी सी के बराबर है, तो ये हम कहेंगे। तो इनका बराबर होने का क्या मतलब है कि जो 180 डिग्री है इसको हमें हाफ करना पड़ेगा, या कहें कि एक को हम दूसरे के बराबर रख दें तो टू एंगल जैसे ऐसे रख दें, जैसे दोनों बराबर हैं तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, two angle A P B आ गया, वो किसके बराबर आ गया 180 डिग्री के, और इसको निकालेंगे 180 डिग्री बाई टू आ गए, चाहे ए पी सी को निकाल लें चाहे ए पी बी को निकाल लें। अब यहाँ पर कट करेंगे तो हमें कितना मिला 90 डिग्री, ये 90 डिग्री है, यानी कि ये 90 डिग्री है तो जो बी पी है वो पी सी के बराबर होगी, और बी पी अगर पी सी के बराबर है तो ए पी जो है, ये पूरी जो ए पी है वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है बी सी का, तो हम कह सकते हैं ए पी जो है परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है बी सी का, अगर ये जो एंगल है हमारा 90 डिग्री का आ गया। आसानी से हम इस क्वेश्चन को इस तरह से सोल्व कर लेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।